गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 113 ही इसे अच्छे से लेबल कीजिए। इंग्लिश की है डेट, क्लास, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। Hello children, smile and shine. प्यारे बच्चों मुस्कुराइए और चमकिए। There are many millions fishes in the sea, यानी कि बहुत सारी लाखों की तादाद में फिशेज होती हैं। कहाँ? समंदर में, सी में। But do you know that the blue whale, क्या आप लोग ब्लू व्हेल के बारे में जानते हैं? Is the largest of them all. पता है आपको, वो सबसे ज्यादा बड़ी होती है, इन सब में सबसे ज्यादा लार्जेस्ट होती है। Our story is about a very small fish. आज की जो हमारी स्टोरी है वो एक बहुत छोटी सी मछली की है। रीड द स्टोरी, स्टोरी को पढ़िए। द लिटिल फिश स्टोरी, क्या नाम है? अ लिटिल फिश। बाय किसने लिखा है? एन एस बी कॉमस्टॉक ने लिखा है। From your text book and answer the following question for a better understanding of the chapter. अब आपको क्या करना है, पहले चैप्टर को पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन आंसर्स के जवाब देने हैं ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ सके। अब देखिए यहाँ लिखा है how many fishes are there in sea, कितनी होती हैं फिशेस सी के अंदर? तो आप यहाँ से लिखेंगे many million, many million fishes, है ना, यानी कि लाखों की तादाद में होती है मछलियां। अब देखिए अगला क्वेश्चन लिखा है why was the little fish unhappy, यानी छोटी मछली वो अनहैप्पी क्यों थी, नाखुश क्यों थी? तो चलिए इसका आंसर, सारे आंसर्स हम एक साथ लिख के देख लेंगे। Why was the fish thankful to be a little fish in the end, यानी आखिर में वो क्यों खुश होती है और क्यों अपने आप को थैंकफुल महसूस करती है कि भाई वो छोटी सी है। तो चलिए इन तीनों का आंसर देखते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन देखिए यहीं से हो जाएगा, how many fishes are there in sea, तो आप लिख देंगे there are millions of fishes in sea. दूसरा क्वेश्चन आपका यहाँ से था why was the little fish unhappy, तो यहाँ लिखेंगे कि वो इसलिए अनहैप्पी थी क्योंकि ही वॉज वेरी स्मॉल, क्योंकि वो बहुत छोटी थी। ठीक है, इसके बाद ये वाला क्वेश्चन आपका नहीं है, फिर आपका ये वाला क्वेश्चन है why was the fish thankful to be a little fish, उसने क्यों शुक्रिया अदा किया कि भाई वो एक छोटी फिश है, इसलिए उसने शुक्रिया अदा करा क्योंकि जब वो एक दिन फंस गई तो वो अपने स्मॉल साइज की वजह से ही नेट के अंदर से बाहर निकल पाई थी। ठीक है, कर लेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपको अगला क्वेश्चन लिखा find the opposite word of the following from the story. इनके अपोजिट वर्ड लिखिए। अनहैप्पी का क्या हो जाएगा? हैप्पी।
नथिंग का हो जाएगा तो नथिंग का हो जाएगा आपका everything E V E R Y every T H I N G thing ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। इन द स्टोरी स्टोरी में you came across the word content तो बोलती है इसका मतलब क्या होता है? विच मीन सेटिस्फाइड ठीक है? Now try to make sentence using the word अब इस वर्ड का इस मतलब होता है सेटिस्फाइड अब आपको इस वर्ड का इस्तेमाल करके एक सेंटेंस बनाना है। ठीक है, चलिए तो इसका आंसर देखते हैं। आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं there was no any deny for content expression of his face यानी कि वो अपने फेस के लिए डिनाई नहीं कर सकती। तो इस तरह से आप जो भी सेंटेंस बनाना चाहे बना सकते हैं। चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यही खत्म करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपका लिखा है dear children hope you have और रीड द स्टोरी मुझे उम्मीद है आप लोगों ने स्टोरी पढ़ लिया होगा। Now look at the grid given below carefully नीचे जो आपको ग्रिड दी गई है, इसको ध्यानपूर्वक देखिए। New words from the story given in it यानी कि जो न्यू वर्ड्स थे स्टोरी के, वो यहाँ आपको दिए गए हैं। अब आपको क्या करना है, उन न्यू वर्ड्स को इस्तेमाल करते हुए आपको यहाँ पे बनाना है। ठीक है? एक आपको दिखाया गया जैसे स्प्लैश ठीक, इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है वार्निंग है ना? वार्निंग हो जाएगा। इस तरह से इसमें आपको और बहुत सारे भी मिल जाएँगे। चलिए जल्दी जल्दी ढूंढते हैं इसको। ये देखिए एक यहाँ हमें मिल गया मिलियन ठीक है? तो बच्चों देखिए मेरे पास ये बुक तो अवेलेबल है नहीं जो मैं आपको और ज़्यादा ढूंढ के बताऊँ। तो आप लोग क्या करेंगे, अपनी बुक्स में से चेक करेंगे कि इसमें और कौन कौन से वर्ड्स बन सकते हैं। ठीक है, इसमें कुछ बुक में न्यू वर्ड्स होंगे जो अभी मेरी नज़र में नहीं गुजर रहे हैं। ठीक है, तो आप उसमें से कर लेंगे इसे। चलिए तो आज की वीडियो को हम लोग यही खत्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.